नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब चैनल के MIB DIGITAL ERA में मैं MIBHUSHAN आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि दोस्तों आपने थंबनेल देखा है, good news, good news, good news. क्या है गुड न्यूज़, चलिए आपको मैं आज वीडियो के माध्यम से बताने का प्रयास करता हूं। सबसे पहली बात तो ये कि जितने भी ई पैनलिस्ट हैं, जो पुराने सिस्टम के ई पैनलिस्ट थे, जिनका रिवॉर्ड पॉइंट webgv में क्रेडिट हो गया था, राइट, जिनका भी webgv में रिवॉर्ड पॉइंट क्रेडिट हो गया, उसका यूटिलाइजेशन स्टार्ट हो गया, यानी यूज करना स्टार्ट हो गया है। अब यूज कैसे करना है वो मैं सारी चीजें आपको बताने वाला हूं। सबसे पहले हमने क्या किया, आईडी ओपन कर लिया। आईडी हमने ओपन कर लिया। आईडी ओपन करने के बाद देखिए ये भी चीजें आप लगे हाथ देखते चलिए। ये जो नोटिस आया हुआ है अलर्ट का, अभी आपके पास 17 दिन 12 घंटा तिरपन मिनट और 16 सेकंड का समय बचा हुआ है। जो भी व्यक्ति अपनी आईडी को एक्टिवेट कर चुके हैं उनके लिए अच्छी बात है, नहीं तो आपका रिवॉर्ड पॉइंट एक्सपायर हो जाएगा, राइट। अब हम आते हैं मेन्यू बटन। मेन्यू बटन पे हमने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद देखिए इस वाले सेक्शन पे जाते हैं, बाय गिफ्ट कार्ड के ऊपर। इसके ऊपर हमने क्लिक किया। सिंपली टैब करने के बाद देखिए इस तरीके का एक नोटिफिकेशन आ गया, नोटिस। इससे रिलेटेड वीडियो हमने बना दिया है, एंड ऑफ स्क्रीन आप वीडियो देख लीजिए क्या है इस नोटिस का मतलब। सारी चीजें उस वीडियो में मैंने अपनी शब्दों में समझाने का प्रयास किया है। अब जो यूटिलाइजेशन स्टार्ट हुआ है चतुरबाई डॉट कॉम और Wealthmark के रूप में, तो आज जो अभी यूटिलाइजेशन हुआ है वो Wealthmark के रूप में आप कर सकते हैं, यानी क्वाइन के रूप में। इस तरीके से हमने Wealthmark के ऊपर क्लिक किया और Wealthmark के ऊपर क्लिक करने के बाद इस वाले बैनर के ऊपर आप क्लिक कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, please click on image to create a Chaturbai gift card with free RP credit, right. या फिर यहाँ पे टच करेंगे इसके ऊपर तो ये भी चीजें इसी तरीके से लिख करके आएगा, राइट। अभी Wealthmark का, इसके बाद चतुरबाई डॉट कॉम का, दोनों का जो प्रोसेस होगा वो सेम होगा। बस आपको चतुरबाई पे करना है तो इस पे टच कर देना है, Wealthmark पे करना है तो इसके ऊपर क्लिक कर देना है, राइट। इसमें कहीं से कोई कंफ्यूजन नहीं रखना है। सावधानी क्या बरतनी है उस चीज को समझिएगा। अगर आपका webgv में अकाउंट है तो जिस मोबाइल नंबर से और जिस मेल आईडी से आपका अकाउंट है आपके Wealth मार्क के पोर्टल पे भी सेम मोबाइल नंबर और सेम ईमेल आईडी से अकाउंट होना कंपलसरी है। क्लियर हो गया? चलिए अब हम इसके ऊपर हमने क्लिक कर दिया इमेज के ऊपर। अब देखिए ग्रीन जोन वॉलेट, यानी हमारे पास बारह हजार सौ रुपया का रिवॉर्ड पॉइंट यहाँ पे दिख रहा है। स्लाइड करके हम नीचे की ओर जाएंगे, हमने नीचे की ओर आया, इस तरीके से आए, इस तरीके से आए। अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे आपका ग्रीन जोन वॉलेट, अगर आपका ऑरेंज जोन में है तो ऑरेंज जोन वॉलेट भी खुल जाएगा। इसके ऊपर जैसे ही हम टच किए, देखिए हमारे पास एक ऑप्शन आ गया 500 और 1000, राइट। अब इसके ऊपर क्लिक किए तो अभी Wealth मार्क है। जब आप चतुरबाई डॉट कॉम करेंगे तो यहाँ पे चतुरबाई का रहेगा, जब आप Wealth मार्क से कर रहे हैं तो Wealth मार्क का। तो अभी मैं केवल Wealth मार्क का दिखा रहा हूं। इस वाले बटन पे क्लिक किए, 1000 वाले बटन पे, और क्लिक करने के बाद सबमिट बटन पे हमने क्लिक किया। अब ये ओटीपी जाएगा रजिस्टर्ड मेल पे, वहां से ओटीपी के आपको ला करके यहाँ पे पुटअप कर देना है।
अब दोस्तों देखिए ये जो ओटीपी है आपका जो रजिस्टर्ड मेल होगा उस मेल पे जाएगा, Wealth मार्क पे जो रजिस्टर्ड मेल है उस पे जाएगा, webgv पे जो रजिस्टर्ड मेल है उस पे जाएगा, और दोनों आपको सेम रखना है। अब जो ओटीपी है उस ओटीपी को हमें यहाँ पे पुटअप करना है, राइट। तो हम उस ओटीपी को यहाँ पे डाल रहे हैं। जो भी चीज़ें मैं दिखाऊंगा सारी चीज़ें लाइव एग्जाम्पल के साथ दिखाऊंगा। चलिए ठीक है, तो हमने यहाँ पे ओटीपी डाल दिया। अब ओटीपी डालने के बाद वेरीफाई के ऊपर क्लिक करते हैं। वेरीफाई किए, देखिए हमारा गिफ्ट कार्ड रेडी हो गया बनके। लेकिन डबल टैप मैंने किया तो क्या लिखा, sorry you have already created a gift card, now you can create gift card next thirty after thirty days. अब देखिए गिफ्ट कार्ड मेरा क्या है वो आपको दिख रहा है। देखिए इस तरीके से हमने गिफ्ट कार्ड को जनरेट कर दिया है, राइट। अब गिफ्ट कार्ड जनरेट करने के बाद जो नेक्स्ट प्रोसेस है, देखिए यहाँ पे Wealth मार्क दिख रहा है कि Wealth मार्क के ऊपर गया है। तो अब हमें मिनिमाइज कर, अच्छा जिस दिन आप गिफ्ट कार्ड जनरेट करेंगे उसके दूसरे दिन आपको Wealth मार्क पे जाना है, ठीक है। तो अब हम आते हैं Wealth मार्क के ऊपर। अब Wealth मार्क के ऊपर देखिए रिकरिंग, रेगुलर और प्रमोशन, तो हमें क्लिक करना है प्रमोशंस के ऊपर।
देखिए गिफ्ट कार्ड बटन पे क्लिक करने के बाद हमारे पास आया क्या, प्रमोशनल, रेफरल, रिकरिंग। तो हमें प्रमोशंस के ऊपर क्लिक करना है। इस तरीके से क्लिक किए, आप देख सकते हैं यहाँ पे 1000 का एक गिफ्ट कार्ड कूपन कोड आ गया है, राइट। इसके बाद हम इसके ऊपर सिंपली टैप करेंगे सबमिट बटन पे, गिफ्ट कार्ड वेरीफिकेशन हुआ, राइट। इसके बाद देखिए यहाँ पे आ गया बाय नाउ। बाय नाउ के ऊपर हमने सिंपली टैप किया। अब हमारा ओटीपी गया होगा रजिस्टर्ड मेल आईडी पे, राइट। जो भी आपका रजिस्टर्ड मेल आईडी हो सिस्टम के अंदर, उसी मेल आईडी पे आपका ओटीपी जाएगा, राइट। तो अभी मैं ओटीपी भी फुलफिल कर रहा हूँ।
अब देखिए हमारा ओटीपी आ गया, हमने ओटीपी डाला, ओटीपी वेरीफाइंग कर रहा है, बीएम कॉइन परचेज सक्सेसफुली। अब देखिए यहाँ से मेरा बीएम कॉइन जो है वो सक्सेसफुली परचेज हो गया, राइट। अब इसको आगे का प्रोसेस देखते हैं। अब ये जाएगा कहाँ पे और कैसे मिलेगा। अब देखिए यहाँ पे आपको रिकरिंग प्रमोशंस में देखिए यहाँ पे बीएम कॉइन मेरा आ चुका है, राइट। अब आगे का क्या प्रोसेस है वो भी मैं बताऊंगा, लेकिन अगर आपको यहाँ तक नहीं पहुंचना आ रहा है तो सिंपल क्या करेंगे, देखिए ऊपर में जो प्रोफाइल आइकॉन है ये वाला, इसके ऊपर हम टैब करेंगे, डैशबोर्ड पे चले जाएंगे। जब डैशबोर्ड पे जाते हैं तो इस तरीके का एक पेज आ जाता है। जब इस तरीके का पेज आएगा ना तो आप इसके ऊपर भी आप क्लिक कर सकते हैं। देखिए ये जो ब्लिंक कर रहा है इसके ऊपर, जब हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे एक मार्केट है, मार्केट प्लेस, मार्केट प्लेस के ऊपर क्लिक करेंगे। अब देखिए इस तरीके से पेज आ गया, रिकरिंग का आ गया, रेगुलर रिकरिंग का आ गया, रेगुलर का आ गया, प्रमोशंस का आ गया। तो जो भी ओल्ड यूजर्स जिनका ओल्ड रिवॉर्ड पॉइंट रिडीम हो रहा है, यूटिलाइज हो रहा है, वो कहाँ पे आके रह रहा है, वो प्रमोशंस में आकर के रह रहा है, ठीक है, प्रमोशनल बोनस में आकर के रह रहा है। तो इस तरीके से आप देखिए यहाँ तक तो पहुँच गए होंगे। अब ये हो गया यूटिलाइजेशन कैसे करना है, इसके आगे इसका यूज कैसे करना है वो वीडियो मैं पार्ट बाय पार्ट बनाऊंगा। तो चैनल पे पहली बार विजिट किए हैं, आगे का इन्फॉर्मेशन चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि सिस्टम से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन हो आपको टेक्निकल, नॉन टेक्निकल हर तरीके का इंफॉर्मेशन टाइम टू टाइम मिल सके और आप आसानी से उस चीज़ को प्रोसेस करके खुद सीख सकें और लोगों को भी सिखा सकें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। धन्यवाद।